Friends, मैं Dr.Minakshi सिंह, आप सभी का मेरे YouTube channel Dr.Minakshi Homeopathic consultant पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसी Homeopathic medicine के बारे में बताने जा रही हूँ जिसका रेस्पिरेटरी सिस्टम पर बहुत ही अच्छा रोल है। तो अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि मेरा अगला वीडियो जब मैं डालूँ तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको जिस Homeopathic medicine के बारे में बताने जा रही हूँ उसका नाम है Spongia tosta। Spongia tosta इसका कॉमन नेम है रोस्टेड स्पॉन्ज। तो इस मेडिसिन का जो मेन वर्क है वो है रेस्पिरेटरी सिस्टम पर। अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं तो ये उसके लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसमें जो पेशेंट होगा उसको सूखी खांसी की परेशानी होगी, उसको अंदर से जैसे जो जब उसको खांसी आएगी, कफिंग के लिए करेगा तो उसमें से बार्किंग साउंड आएगा, भौं भौं की आवाज़ आएगी, साएँ साएँ इस तरह से आवाज़ सुनाई पड़ती है। तो अगर ऐसे लक्षण है तो इसके लिए स्पॉन्जिया जो है बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। और इसके साथ ही साथ अगर जैसे जो पेशेंट है या बच्चा है उसको ठंड लगी, मान लीजिए आज उसको ठंड लगी तो उसके Symptoms जो उसको स्नीजिंग है या फिर जो खांसी है, सर्दी है, ये उस दिन ना करके एक या दो दिन में अगर लक्षण दिखाई देते हैं तो इसके लिए स्पॉन्जिया बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। कि मान लीजिए आज बच्चे ने आइसक्रीम खाई रात में, तो उस दिन उसको cold नहीं हुआ, उसके एक दिन अगले दिन या फिर नेक्स्ट डे होता है, तो फिर स्पॉन्जिया बहुत ही अच्छा वर्क करती है। अगर आपको आपने उसी दिन किसी आप cold से आप cold हुआ या फिर आपने मतलब ठंडी हवा में गए, वहाँ से आपको तुरंत ही स्नीजिंग स्टार्ट हो गई, नाक में ड्राइनेस होने लगा, अगले दिन छींकें आने लग गई, तो इसके लिए आप एकोनाइट यूज़ कर सकते हैं। अगर तुरंत सिम्टम आते हैं तो एकोनाइट बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। अगर इसके Symptoms एक या दो दिन बाद दिखाई पड़ते हैं तो इसके लिए स्पॉन्जिया का बहुत ही अच्छा रोल है। इसके साथ ही साथ अगर आपको दमा यानी अस्थमा की शिकायत है, आपकी जो परेशानी है वो रात में बढ़ जा रही है, जो पेशेंट होगा वो रात में उठ करके बैठ बैठ जाएगा, उसको धड़कनें उसकी बढ़ने लग जाती हैं, बेचैनी होने लग जाती है, और साथ ही साथ जो उसके मुंह में दमा की वजह से जो श्लेष्मा जो बन गया म्यूकस है, तो उसकी वजह से उसको सांस लेने में दिक्कत होने लग जाती है। और जो cough है वो थूक को, थूक को, थूक हो या cough हो, उसको वो एक्सपेक्टरेट मतलब वो थूक नहीं पाता है, उसको वापस निगलना पड़ जाता है, थूकने में उसको परेशानी होती है। तो अगर ऐसे Symptoms हैं तो भी स्पॉन्जिया का बहुत ही अच्छा रोल है।
ये जो मेडिसिन है इसमें जो आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, आपका लैरिंग्स है, ट्रैकिया है, इन सब में ड्राइनेस मिलता है। ड्राइनेस की वजह से उसको गले में दर्द भी रहेगा, साथ साथ ही हॉर्सनेस भी पाया जाता है। हॉर्स वीजिंग साउंड मिलेगा और साथ ही साथ बार्किंग साउंड भी प्रेजेंट रहेगा। ड्राइनेस इसमें बहुत ही कॉमन है कि रेस्पिरेटरी सिस्टम का कोई भी पार्ट है तो उसमें ड्राइनेस यानी सूखापन प्रेजेंट रहेगा। अब आगे बात करते हैं इसका और किस क्षेत्र में हम इसको यूज़ कर सकते हैं, कौन से बॉडी पार्ट में अच्छा वर्क करती है। माइंड के Symptoms देखते हैं। माइंड में जो पेशेंट होगा उसको बहुत ज़्यादा बेचैनी होगी, एनजाइटी रहेगी और साथ ही साथ उसके अंदर एक डर बना रहता है। और इसके अलावा नोज़ में आते हैं, नोज़ में उसको फ्लुएंट कोराइजा रहेगा, कोराइजा रहेगा, अल्टरनेट करेगा ड्राइनेस ऑफ नोज़ की साथ में। मीन्स कभी तो उसको कोराइजा हो जाएगा, नाक बहने लग जाएगी और कभी नाक में बहुत ही ज़्यादा सूखापन होने लग जाएगा, नाक बंद हो जाएगी। तो ऐसे सिस्टम सिम्टम देखने को मिलते हैं। और आगे है आइज़ की बात करते हैं कि आइज़ में क्या लक्षण देखने को मिलेंगे। आइज़ में उसको आँख से वाटरी डिस्चार्ज भी हो सकता है या तो कभी-कभी गमी या तो म्यूकस डिस्चार्ज भी हो सकता है। जैसे आप देखते हैं कि आपको cold हो जाता है या बच्चों को cold हो जाता है तो आँखों से लसलसा पदार्थ निकलने लग जाता है, तो ऐसे केस में भी इसका बहुत ही अच्छा यूज़ है। और हेड में क्या सिम्टम मिल देंगे उसको, जो पेशेंट होगा, मरीज होगा, उसको बहुत ज़्यादा हेडेक होगा। और हेडेक जो होगा मेनली फोरहेड में होगा, मीन्स माथे वाले हिस्से पे होगा। ऐसा लगेगा कि जो सिर है उसका वो फट जाएगा, इस तरह के Symptoms देखने को मिलते हैं। अब अगले चल, आगे चलते हैं माउथ की तरफ कि माउथ में क्या-क्या लक्षण देखने को पाए जाते हैं। माउथ में जो टंग होगा, मरीज का जो जीभ होगा वो एकदम सूखा लगेगा उसको, सूखेपन के साथ में वो ब्राउनिश कलर का पाया जाता है, लेकिन ड्राइनेस जो है टंग का वो मेन है इसमें। अब थ्रोट की तरफ चल, जो थ्रोट में क्या Symptoms हैं, थायराइड ग्लैंड जो है वो बढ़ा हुआ होगा, उसमें स्वेलिंग होगी, मीन्स थायराइड ग्लैंड में सूजन होगी और थ्रोट में ड्राइनेस मिलेगा और साथ ही साथ में पेन भी प्रेजेंट होगा। यहाँ तक कि जो उसका गला है उसको अंदर से बहुत ज़्यादा उसमें पेन रहेगा, कि जैसे मैंने आपको बताया है कि रूखापन, ड्राइनेस जो है इसमें मेन सिस्टम सिम्टम है। तो इसमें ड्राइनेस जो है गले में पूरा उसका ड्राई लगेगा और साथ ही साथ पेन प्रेजेंट रहेगा। और जो पेशेंट होगा उसको मीठी चीज़ें खाने से, मीठी चीज़ें खाने से उसकी परेशानी बढ़ जाएगी गले में और ऐसा लगेगा कि कुछ फंसा हुआ है। और इसके साथ साथ, साथ ही साथ जो मरीज है वो अपने गले को <clears throat> इस तरह से मतलब साफ़ करने की कोशिश करता रहेगा कि गले में जो है फंसा हुआ है वो निकाल सके।
तो ये तो रहे थ्रोट के Symptoms. अब आगे चलते हैं, बात करते हैं स्टमक में क्या-क्या लक्षण देखने को मिलेंगे। जो मरीज होगा उसको बहुत ज़्यादा भूख लगेगी और पानी की भी उसकी जो अर्जिंग है वो बहुत ज़्यादा होगी, बहुत ज़्यादा पानी पीता होगा। और इसके साथ ही साथ हिचकियाँ, हिक्कफ भी इसमें कॉमन है, हिक्कफ भी देखने को मिलता है, यानी हिचकियाँ आती हैं। और मरीज अपने पेट के आसपास जो है वो टाइट क्लॉथ्स नहीं पहन सकता है, उससे उसकी परेशानी उसको लगता है कि बढ़ने लग गई है। आगे देखते हैं कि इसमें मेल में क्या-क्या Symptoms पाए जाते हैं। तो मेल में जो है स्पर्मेटिक कॉर्ड्स और टेस्टिकल्स, इनमें स्वेलिंग मिलेगा और इसके साथ ही साथ पेन भी प्रेजेंट होगा। और फीमेल में मेंसेस स्टार्ट होने से पहले जो लेडी है उसको सैक्रम रीजन में पेन स्टार्ट हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा हंगर फील करेगी कि बहुत ज़्यादा भूख लगेगा लगा है उसको। और इसके साथ ही साथ पैल्पिटेशन, यानी उसका जो पैल्पिटेशन होने लग जाएगा, स्वेटिंग होती है। और इसके अलावा amenorrhoea means absence of menses, ये Symptoms भी देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ अस्थमा की कंडीशन भी हो सकती है। तो ये तो रहे फीमेल में जो Symptoms मिलते हैं। आगे है हार्ट। हार्ट में क्या-क्या लक्षण देखने को मिलेंगे? जो मरीज होगा उसको बहुत ही ज़्यादा पैल्पिटेशन होगा, रैपिड एंड वायलेंट पैल्पिटेशन देखने को मिलेगा। साथ ही साथ उसकी सांस फूलने लग जाएगी, सांस फूलती है, डिस्निया की कंडीशन होती है। और जो मरीज है वो लेटे नहीं रह सकता है, लेटने से उसको लगता है कि उसकी दिक्कत बढ़ जा रही है, उसको बहुत ज़्यादा बेचैनी होने लग जाती है। तो ऐसे केसेस में इसका जो Spongia है इसका बहुत ही अच्छा रोल है। जो मरीज होगा वो आधी रात में उठ करके बैठ जाता है, उसके अंदर एक डर बना रहता है जिसे बोलते हैं कि फियर ऑफ डेथ, कि कहीं मैं मर ना जाऊं, इतनी ज़्यादा उसको घबराहट होती है। नेक्स्ट बात करते हैं स्किन की। स्किन में Spongia भी जो पेशेंट, ऐसे पेशेंट को दे सकते हैं जिनकी स्किन में स्वेलिंग रहेगी, साथ ही साथ ग्लैंड्स में इंड्यूरेशन भी मिलता है। इसके अलावा सर्वाइकल ग्लैंड्स जो है उसमें सूजन रहेगी और पेन प्रेजेंट रहेगा। और साथ ही साथ अगर मीज़ल्स की कंडीशन है, मीज़ल्स में भी इसका अच्छा रोल है Spongia tosta का। आगे स्लीप, स्लीप में जो पेशेंट होगा उसकी जो परेशानी होगी वो सोने के बाद बढ़ जाती है। सोने पे उसको लगेगा कि उसको बेचैनी और ज़्यादा बढ़ गई है, पैल्पिटेशन होने लग जाएगा, तो पेशेंट नींद से जाग करके आधी रात में उठ करके बैठ जाता है। ये इसके नींद के Symptom हुए, क्योंकि उसको नींद में, नींद सोने के बाद से उसको लगता है कि उसकी परेशानी और बढ़ी जा रही है।
अब जानते हैं इसकी मॉडलिटीज़ कि किस चीज़ से इसको पेशेंट जो है उसको आराम मिलेगा, किस चीज़ से उसकी परेशानी बढ़ जाएगी। तो रात में लेटने पर जो मरीज़ है उसकी दिक्कत बढ़ जाती है और उसके साथ ही साथ जो आराम मिलेगा उसको बेटर बाय डिसेंडिंग, मतलब डिसेंडिंग पोजीशन में उसको आराम मिलता है और अगर वो सिर को डाउन करके लेटता है तो उससे भी रिलीफ मिलता है। अब हम जानते हैं कि इसकी हम कौन सी, इस मेडिसिन की कौन सी पोटेंसी, कौन से डोजेस यूज़ कर सकते हैं। इसका आप सेकेंड टाइट्रेशन यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा मदर टिंचर भी इसका अच्छा वर्क करती है, साथ ही साथ थर्टी सी एच पोटेंसी भी यूज़ की जा सकती है। तो ये तो रहे इस मेडिसिन के बारे में जो मेन मेन चीज़ें हैं मैंने आपको बताई हैं। इसका जो मेन वर्क मैंने आपको जैसे बताया कि सूखी खांसी अगर आपको आ रही है, रेस्पिरेटरी सिस्टम की कोई परेशानी है तो इसमें इसका बहुत ही अच्छा रोल है। तो आप अगर ऐसी कोई परेशानी है तो इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगी। या तो आप मुझसे अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा लिंक दिया हुआ है, आप उस पर अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.